नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी PF मेंबर्स को बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से 2023 में ऑनलाइन अपने PF Me Resign Date डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Resign Date मतलब कि आप किस तरीके से अपने PF में अपनी कंपनी छोड़ने की तारीख डाल सकते हैं, वो भी घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से केवल दो मिनटों के अंदर। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, ना ही तो आपको अपनी कंपनी में जाना है, ना ही तो आपको अपने ठेकेदार के पास जाना है, ना ही तो आपको अपने एम्प्लॉयर के पास जाना है। ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत से जो ठेकेदार होते हैं, बहुत से एम्प्लॉयर होते हैं, वो PF मेंबर को परेशान करने के लिए कंपनी छोड़ने के बाद भी उनके PF में उनकी Resign Date नहीं डालते हैं कंपनी में, ताकि वो अपने PF का पूरा पैसा ना निकाल पाए और PF मेंबर भटकता रहे। आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि बिना Resign Date किए, यानी बिना रिजाइन दिए आप अपने PF में से पेंशन का पैसा नहीं निकाल सकते। और बहुत से जो खराब ठेकेदार और एम्प्लॉयर होते हैं वो भैया कंपनी छोड़ने के बाद भी PF मेंबर की कंपनी में उनकी Resign Date नहीं डाल सकते हैं, ताकि वो अपने PF में अपना पूरा पैसा ना निकाल पाए, उन्हें परेशान करने के लिए। लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में आप सभी PF मेंबर्स को घर बैठे Resign Date डालने के 2023 के सबसे नए और आसान तरीके के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इस वक्त यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, हम लोग EPFO यानी PF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। अब आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पर नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है। यहाँ पर आपको सिंपली अपना यूएन नंबर डालना है, यहाँ पासवर्ड डालना है, यहाँ कैप्चा डालना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर भैया साइन इन पर क्लिक करके साइन इन कर लेना है, ठीक है ना। चलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को लॉगिन करके एक बार अच्छे से दिखा देता हूँ सब कुछ डाल के, ताकि आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ आ जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो डिटेल्स है मैंने फिल कर दी है। अब हम सिंपली यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करके लॉगिन कर लेते हैं एक बार, ठीक है ना। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं साइन पर क्लिक करते ही हम लोग सक्सेसफुली PF की पोर्टल पर जो है लॉगिन हो चुके हैं, ठीक है ना। अब हमें यहाँ पर मैं आपको निशान लगा के दिखा देता हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है ना। यहाँ पर हमें पांच ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है ना। पहला होम का, दूसरा व्यू का, तीसरा मैनेज, चौथा अकाउंट, पांचवा ऑनलाइन सर्विसेज का। हमें सिंपली इस तीसरे वाले ऑप्शन मैनेज पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। मैनेज पे क्लिक करते ही दोबारा आपके सामने पांच ऑप्शन आ जाएंगे। आपको सिंपली लास्ट वाले ऑप्शन मार्क एग्जिट पर क्लिक कर देना है, ठीक है ना। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। मार्क एग्जिट पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब मैं आप लोगों को एक बात समझाऊंगा, बिल्कुल आप लोग ध्यान से समझना, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एम्प्लॉयमेंट का और नीचे ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट का, ठीक है ना। आपको सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट पे क्लिक करके पता है क्या करना है कि ऐसा होता है ना, बहुत से जो लोग होते हैं उन्होंने एक कंपनी से ज़्यादा में काम किया होता है ना, मतलब तीन चार कंपनी में काम किया होता है ना। तो आप यहाँ पर सिंपली सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट पे जैसे ही क्लिक करोगे, जितनी भी कंपनियों में आपने काम किया होगा सारी कंपनियों के नाम, मेंबर आईडी आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। अब भैया जिस भी कंपनी में आपको Resign Date डालना होगा आप सिंपली उस पर, जैसे कि मुझे इस कंपनी में डालना है, इस पर टिक कर देंगे। अब ध्यान रहे यहाँ पर केवल वही कंपनियाँ शो होंगी जिनमें Resign Date नहीं डला है, समझ रहे हो ना आप लोग, मतलब जिसमें कंपनी छोड़ने की तारीख नहीं डली वही सारी कंपनियां यहाँ पर डली होंगी, ठीक है ना, सबका नाम आ जाएगा। तो हमें मान लो यहाँ पर पहली वाली कंपनी में रिजाइन देना है, समझ आ रहा है ना आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो हमें यहाँ पर पहली वाली कंपनी में रिजाइन देना है, तो मैं यहाँ पर पहली पे टिक कर देता हूँ। पहले पे टिक करते ही गेटिंग एम्प्लॉयमेंट डिटेल आएगा, यहाँ पर डिटेल आ गई सारी की सारी।
अब बिल्कुल ध्यान से सुनना भैया, बहुत जरूरी बात जहां पर बहुत बहुत से PF मेंबर्स कंफ्यूज जाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन आएगा select date of exit EPF, ठीक है ना। यहाँ पर सिलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, नीचे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक कैलेंडर आएगा। कैलेंडर में अब देखिए बहुत से लोग कहते हैं कि सर इसमें महीने की कौन सी डेट डालें, मतलब तारीख कौन सी डालें, सर हमें तारीख में कंफ्यूजन है कि हम कौन सी कंपनी छोड़ने की तारीख डालें। तो यहाँ पर जो भी मंथ आता है, मंथ तो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट होगा, ठीक है ना। आप यहाँ पर महीना ऑटोमेटिकली, जैसे मार्च आ गया, आपने मार्च में कंपनी छोड़ी थी, महीना ऑटोमेटिकली सिलेक्ट होगा, आप सिर्फ डेट सिलेक्ट कर लेते हो। तो जो डेट में कंफ्यूजन है वो मैं दूर करता हूँ सिर्फ एक सेकंड के अंदर कि आपको यहाँ पर मंथ की सेकंड लास्ट या फिर लास्ट डेट डालनी है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर सेकंड लास्ट डेट डाल देता हूँ तीस। हमेशा आपको, जी हाँ हमेशा आपको, जैसे मैंने तीस डाल दिया, जितने का भी महीना है उससे एक दिन पहले, जैसे इकतीस का महीना है तीस तारीख डाल दी। दोबारा यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीसिलेक्ट डेट ऑफ एग्जिट का, तो जो हमें जैसे, जैसे हमने अभी तीस तारीख डाली थी, दोबारा यहाँ पर भैया हम यहाँ पर तीस सिलेक्ट कर देते हैं। ध्यान रहे जो आपने पहले डाला तो वही डालना है, वरना मिसमैच हो जाएगा। मैं दोबारा तीस पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, तीस तारीख डाल दी। तीस तारीख डालते ही अब यहाँ पर एक बहुत ही ज़रूरी जो जहाँ पर PF मेंबर्स गलती कर देते हैं और उनका पैसा फंस जाता है, सिलेक्ट रीज़न ऑफ एग्जिट, कि आपको यहाँ पर रीज़न कौन सा डालना है। सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे कह सकते हैं एक दो तीन चार रीज़न आएंगे। बहुत से लोग गलती कर देते हैं, रिटायरमेंट डाल देते हैं, पावर ऑफ डिसेबलमेंट डाल देते हैं, सॉरी परमानेंट डिसेबलमेंट डाल देते हैं। तो आपको क्या करना है, हर टाइम यहाँ पर सेसेशन शॉर्ट सर्विस लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जी हाँ, इस वाले ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ, यही बिल्कुल सही रीज़न है। इस पर टिक करने के बाद आपके सामने यहाँ कंसेंट आएगा, कंसेंट पे क्लिक कर देना है। मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में सब कुछ बता रहा हूँ और समझा रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद जो भी आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करके आपको यहाँ पर ओटीपी सिंपली आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा, नीचे ओटीपी फिल कर देना है, आपको सिंपली यहाँ पर कंसेंट पे क्लिक कर देना है और सबमिट कर देना है। बस कुछ ही स्टेप्स में जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे आपके जो PF में है वो Resign Date सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगी। जैसे मैंने एक कंपनी का करके दिखाया, आपके जितनी भी कंपनी है आप स्टेप बाय स्टेप सभी कंपनी में Resign Date डाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। तुरंत अप्रूवल मिल जाएगा, तुरंत Resign Date चढ़ जाएगी आपको। उसके बाद कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कंपनी से कोई मतलब नहीं है। समझ आ गया आप लोगों को? बाकी कोई डाउट हो इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, बता दूंगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।